जय हिंद साथियों। दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं, जैसा कि मैंने आपको बता दिया para sf की भी नोटिफिकेशन आने वाली है, डायरेक्ट एंट्री आने वाली है, ठीक है। तो उसके लिए मैं आपको बता देता हूं कि जो जो अपडेट पड़ा है नोटिफिकेशन के हिसाब से, जो जो अपडेट है मैं आपको उसके हिसाब से बताना चाहता हूं। जो para sf बनने के लिए जो आपकी उम्र क्या होगी, मतलब आपकी age limit क्या होगी, para sf बनने के लिए आपकी लंबाई कितनी होनी चाहिए वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। 2021 का अपडेट मैं आपको बता रहा हूँ ये नोटिफिकेशन के हिसाब से। सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपने एक भी पॉइंट को मिस कर दिया तो आप बहुत बड़ी गड़बड़ में फंसने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि भर्तियां भी आने वाली हैं, तो हर एक पॉइंट आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है एग्ज़ाम के लिए और आपके फ्यूचर के लिए और ज़िंदगी में कुछ करने के लिए, अपने माँ बाप के सपने को पूरा करने के लिए, आर्मी में जाने के लिए। दोस्तों तो तैयार हो जाओ, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ आपको उम्र बताने वाला हूँ, लंबाई बताने वाला हूँ, आपकी पढ़ाई eligibility बताने वाला हूँ, कौन-कौन एलिजिबल होंगे इस पोस्ट के लिए, चयन बताने वाला हूँ कि how to apply, चयन प्रक्रिया क्या होगी, क्या-क्या करना पड़ेगा, क्या कोई रिटन एग्ज़ाम होगा, क्या कोई फिजिकल होगा या फिर कोई मेडिकल देना पड़ेगा। चलिए इस, इस पूरी वीडियो में सारा कुछ जान लेते हैं हमारे बलिदान वॉरियर्स के लिए, हमारे पैसा पैरा कमांडोज के लिए। ओके, तो चलिए आपको बता देते हैं। हाँ दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने के पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैंने para sf videos पे पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है, तो आप उस प्लेलिस्ट को ज़रूर विजिट करें। उसमें मैंने सारी चीज़ें बताई हैं, para sf की सैलरी क्या होगी, है ना, और बहुत सारी चीज़ें बताई हैं para sf के बारे में। Then वो आप प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएंगी सारी वीडियोज़ की। अब आपको बताना चाहता हूँ कि पैरा कमांडो लोगों का सपना होता है, रोंगटे खड़े हो जाते हैं जब आप एक पैरा वॉरियर को देखते हैं, ठीक है। वो मैरून बैरेट और आपका जब छाती पर वो मैरून वो जो लगता है, आपका जो बैज लगता है और आपके सर पर वो मैरून बैर बैरे होती है, वो जो जब लगती है और जब आप उस यूनिफॉर्म में आपके घर आते हैं, then वो माता पिता का सपना और उनके आंखों में आंसू, वो देखना है आपको, ठीक है। मैं हर उस व्यक्ति को, हर उस कैडेट को मैं बताना चाहता हूँ, यही मौका है कुछ कर दिखाने का, तो तैयार हो जाइए, अपनी मेहनत को स्टार्ट कर दिए, दो गुनी कर दीजिए, रात रात भर पढ़िए, जो भी कुछ करना पड़े सब करिए, ठीक है। सुबह उठ के रनिंग करिए, शाम को भी रनिंग करना पड़ेगा क्योंकि आपको पता है कि रनिंग इसमें बहुत महत्वपूर्ण है, तो आपको ये सब करना पड़ेगा। तो अब चलिए आपको बिना टाइम गवाए हुए बता देते हैं इसके हाइट के बारे में, बिल्कुल डिटेल में बताऊंगा, हर चीज़ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जिसको सेंटीमीटर में समझ में आएगा मैं सेंटीमीटर में बताऊंगा, जिसको फीट में समझ में आएगा मैं फीट में भी बता दूंगा, ठीक है। अब समझ लीजिए इसकी हाइट क्या होती है, मतलब इसकी लंबाई के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो इसकी पैरा कमांडो बनने के लिए, मतलब para sf commando बनने के लिए इनकी जो हाइट होती है वो चाहिए होती है उनके रिक्रूटमेंट के लिए, जो हाइट नोटिफिकेशन में दी गई है पैरा कमांडो के ऑफिशियल नोटिफिकेशन में, वो दी गई है दोस्तों 157, ये सेंटीमीटर में है। अब कुछ बच्चे सेंटीमीटर में समझ में नहीं आता, मैं आपको बता देना चाहता हूँ 5.1 फीट, ठीक है। आप जाकर अपनी वो नापने वाला होता है हाइट को, वहाँ से नपवा सकते हैं। अगर आपकी 5.1 है देन आप फीट्स में, देन आप एलिजिबल हो para commando बनने के लिए, इस फोर्स में तैनात होने के लिए आप एलिजिबल हैं दोस्तों। तो अब बात कर लेते हैं हम लोग हाइट की बात हम लोगों ने कर ली, अब हम लोग बात करते हैं इसके उम्र के बारे में, मतलब age limit के बारे में आपसे बात कर लेते हैं। चलिए बता देते हैं। हाँ, तो अब हम लोग बात करने वाले हैं age limit. Age limit मतलब उम्र की बात करने वाले हैं कि उम्र कितनी होगी, है ना। para commando एक सिर्फ para commando बनने के लिए आपकी उम्र क्या होगी, आपकी मिनिमम एज क्या होगी और आपकी मैक्सिमम एज कब तक आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। तो आपको मैं बताना चाहता हूँ पहले मिनिमम एज। मिनिमम एज मतलब सबसे कम जो आयु होगी, जो उम्र होगी आपकी, आप 18 के अगर हो गए हैं देन आप एक para commando बन सकते हैं। मैक्सिमम एज इसकी क्या होगी, इसके बाद आप कभी भी नहीं बन सकते। मैक्सिमम एज होती है 23 साल। 23 साल के बाद आप कभी भी para commando नहीं बन सकते। तो 18 से 23 साल के बच्चे ही para commando बन सकते हैं। ये आप लिख के रख लीजिए, अपने दिमाग में रख लीजिए। तो यही मौका है कुछ करने का। अगर आपकी एज अभी भी 18 से 23 साल के बीच में है और ये दोनों डेट है, जैसे कोई 18 साल का या फिर कोई 23 साल का है, वो भी para commando बन सकता है। 24 23 के ऊपर वाले भूल जाइए कि आप para commando बनने वाले हैं, या फिर 18 से नीचे वाले अभी आप para commando नहीं बन सकते, आप पहले 18 के होने चाहिए, ठीक है। तो मैंने आपको बिल्कुल डिटेल में बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट एक्सप्लेनेशन दे दी कि para commando कौन बन सकता हो। I think आपको आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर अभी भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन में कोई अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं। मैं आपके लिए हमेशा तैयार हूँ और आपके लिए हमेशा खड़ा रहता हूँ, आपके कमेंट को हमेशा पढ़ता हूँ और समझता हूँ और उसका रिप्लाई देता हूँ। अब बात कर लेते हैं अगले पॉइंट की, जो कि है कि हम लोग को इसके लिए पढ़ाई क्या चाहिए, ठीक है, eligibility क्या चाहिए वो बता देते हैं। चलिए देख लेते हैं। हाँ दोस्तों, अब मेरी बात बहुत ध्यान से आपको सुननी पड़ेगी। देखिए, मैं जो पॉइंट बताने वाला हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और कुछ बच्चे इसको नहीं समझ पाते और फिर कमेंट करते हैं बेफालतू के। हैं, मैं बेफालतू नहीं कह सकता क्योंकि कोई चीज़ बात समझ में नहीं आएगी तो उसमें बेफालतू की बात कुछ नहीं होती, आपका पॉइंट सही रहता है। बट अगर आप समझ जाएंगे जो मैं समझाने वाला हूँ तो आप आ, कोई भी आपके डाउट यहाँ पर नहीं बचने वाला है, ठीक है। तो और आप आर्मी में जाने वाले हैं तो ये छोटी छोटी चीज़ें आपको नहीं करनी चाहिए। आप एक ऑफिसर बनने वाले हैं या फिर एक para sf ऑफिसर बनने वाले हैं, देन उसके हिसाब से आपको सोचना है कि आप एक खुद para sf ऑफिसर हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं, हाँ तो para sf ऑफिसर्स हमारे जितने भी para sf ऑफिसर्स जो बनने वाले हैं, हमारे फ्यूचर para sf ऑफिसर्स, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो इसकी eligibility है, मतलब इसकी जो पढ़ाई प्रक्रिया है वो क्या है। दोस्तों, इसको पढ़ाई प्रक्रिया को मैं दो भागों में बांटता हूँ। देखिए, एक तो होती है डायरेक्ट एंट्री वाले, दो तरह की एंट्रियाँ निकलती हैं, डायरेक्ट एंट्री और एक निकलती है आर्मी एंट्री, ठीक है। तो अगर आप eligibility की बात करें तो अगर इन दोनों की बात करें, आपको टेंथ पास चाहिए, मेरी बात को समझिएगा, आपको टेंथ पास चाहिए। अगर आपकी ट्वेल्थ है तो बहुत बढ़िया, ट्वेल्थ पास भी कर सकते हैं। eligibility इसकी क्या होगी, जो टेंथ वाले बच्चे हैं वो भी दे सकते हैं, जो ट्वेल्थ वाले बच्चे हैं वो भी दे सकते हैं। क्योंकि मुझे पता है कि मैंने age limit अभी देखी, age limit में मैंने आपको क्या बताया, अठारह से तेईस साल के बच्चे तक दे सकते हैं, ठीक है। तो जिनकी ग्रेजुएशन में भी हैं वो भी दे सकते हैं। बात समझ में आ रही ना आपको? तो हर चीज़ पॉइंट का मैं आपको बिल्कुल क्लियर कर दे रहा हूँ। तो लोग कम-, मुझे कमेंट करते हैं कि ग्रेजुएशन वाले सब दे सकते हैं क्या सर, ये वाले दे सकते हैं, ये वाले दे सकते हैं। मैंने आपसे कहा अठारह से तेईस साल के बच्चे दे सकते हैं, बस एक मिनिमम क्राइटेरिया क्या है पढ़ाई का कि आपकी टेंथ पास होनी चाहिए। फिर आप उसने टेंथ पास के बाद आपने कुछ भी किया हो, ट्वेल्थ की हो, बीए किया हो, बीएससी किया हो, बीकॉम किया हो, कुछ भी किया हो, टीए में हो, है ना, किसी में भी हो आप, आप ट्रेडमैन की भर्ती दे रहे हो, कुछ भी, बट अठारह से तेईस साल के आप के बीच में होने चाहिए और टेंथ पास आपकी होनी चाहिए। फिर उसके बाद आपने कुछ भी किया। I think आपको बात समझ में आ गई होगी। ये इतना अच्छे से मैंने पॉइंट को इसको क्लियर कर दिया दोस्तों। अब बात कर लेते हैं हम लोग अगली कि आपको इसमें चयन प्रक्रिया इसकी क्या होगी, इसमें अप्लाई करने के लिए आपकी चयन प्रक्रिया क्या होगी, क्या क्या स्टेजेस होंगे, वो आपको मैं बता देता हूँ थोड़ा सा डिटेल में। हाँ तो दोस्तों, नोटिफिकेशन के हिसाब से जो para commando की 2021 के लिए जो नोटिफिकेशन अभी रिसेंटली निकली है, उसके हिसाब से आपको प्रोसीजर बताने वाला हूँ कि चयन प्रक्रिया इसकी क्या होगी। तो मैं इस चयन प्रक्रिया को दो भागों में बांटता हूँ, मैं पहले फर्स्ट बताऊँगा और फिर सेकंड बताऊँगा, बात को समझिएगा। अब पहले हम लोग बात कर लेते हैं फर्स्ट पॉइंट की। देखिए, आप दो तरीके से आप para commando में जा सकते हैं। पहला उन्होंने बताया नोटिफिकेशन में कि आप जा सकते हैं आर्मी की, आर्मी से, ठीक है, आर्मी से। अब आर्मी में आप कैसे जाएंगे, आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा NDA का। NDA का एग्ज़ाम दीजिए या फिर उसको क्रैक करके आप आर्मी में जाइए। या फिर कुछ फॉर्म्स आते हैं जो कि मैं बताना चाहता हूँ, आर्मी जीडी के, आर्मी क्लर्क के, है ना, और एक और आता है आर्मी, हाँ, एक शायद टेक्निक टेक्निकल आता है, आर्मी टेक का, आर्मी टेक्निकल का फॉर्म आता है। इसमें भी जाकर अगर आप आर्मी में होने चाहिए, मतलब कहने का है कि आपको आर्मी ज्वाइन कैसे भी कर लीजिए, चाहे वो टीए में हो चाहे ट्रेडमैन में हो, कैसे भी करके आपको आर्मी को ज्वाइन करना है, ठीक है। आर्मी को ज्वाइन करने के बाद आपको एक साल देना है अपनी सर्विस को। एक साल सर्विस देने के बाद आपके पास एक फॉर्म आएगा जिसमें, जिसका नाम होगा para SF form. Para SF form कहते हैं या फिर इसे कहते हैं para battalion form, para battalion form कहते हैं। Then आपको उसको जो भी कमांडर्स उस फॉर्म को आपको भरवाएंगे, उस फॉर्म को आपको भरना है। Then आपका एक फिजिकल होगा, फिजिकल होगा। अगर आपका फिजिकल में हंड्रेड परसेंट मार्क्स आ जाते हैं, then आपका सिलेक्शन हो जाएगा as a para officer, as a para officer.
वो कैसे होगा? अब सीधे डायरेक्टली नहीं होगा, आपका पहले फिजिकल होने के बाद आपकी ट्रेनिंग होगी। ट्रेनिंग को कहते हैं, ट्रेनिंग के पीरियड को कहते हैं हम लोग प्रोबेशन पीरियड, जो कि होता है नब्बे दिन का। नब्बे दिन का मैं आपको बताना चाहता हूँ, पैरा कमांडो के लिए होता है वो नब्बे दिन का, para sf के लिए मतलब स्पेशल फोर्स के लिए होता है वो एक सौ अस्सी दिन का। ये तो थी पहली स्टेज। मैंने आपको बताया था कि मैं फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट को इसको ख़त्म करूंगा। अब बात करते हैं हम लोग सेकंड पार्ट की, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हर चीज़ मैं आपको समझा रहा हूँ, कुछ भी क्लियर ना हो मुझे कमेंट में बताइए, मैं आपको कमेंट का ज़रूर जवाब देने वाला हूँ। तो सेकंड पॉइंट है, आप जा सकते हैं डायरेक्ट एंट्री से, डायरेक्ट एंट्री से जा सकते हैं। अब मैंने आपको बताया कि जो अभी रैली निकलने वाली है वो है डायरेक्ट एंट्री, और डायरेक्ट एंट्री आपकी डायरेक्टली होगी। इसका प्रोसीजर क्या होगा, आपको कुछ नहीं करना है, आपको कोई भी रिटन एग्जाम नहीं होगा, आपको डायरेक्टली फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, जिसमें रैली होगी। और रैली कहाँ होगी मैंने आपको बताया था, I S C Bangalore, Bangalore में आपकी रैली हो, रैली होने वाली है। अभी नोटिफिकेशन आउट नहीं हुआ है कि कब कब होने वाली, जैसे ही नोटिफिकेशन आउट होगा मैं आपको तुरंत बता दूंगा। अब आपको बेंगलोर में जाना है, मैंने आपको एड्रेस भी प्रोवाइड करवा दूंगा कि बेंगलोर में कहां पर है ये आईएससी सेंटर, ये पैराशूट रेजिमेंट सेंटर, मतलब P parachute regiment centre PRC आपका कहाँ पर है, मैं आपको सबको डिटेल में बता दूंगा एक वीडियो बनाकर। और फिर आपको उधर पे जाकर आपकी रैली होगी, रैली कंडक्ट कराई जाएगी by the para SF officers, commandos के द्वारा करवाई जाएगी। और अगर उसमें आपने रैली में रनिंग अच्छी कर दी, आपका फिजिकल हंड्रेड परसेंट हो गया, तो आपको सेलेक्ट कर दिया जाएगा। और फिर आपकी वहाँ से ट्रेनिंग होगी, प्रोबेशन होगा नब्बे दिन का, और फिर एक सौ अस्सी दिन का अलग से। और फिर इस ट्रेनिंग के बाद आपको तैनात कर दिया जाएगा as a para SF officer. और फिर वो जब आप वर्दी लेकर अपने घर लौटेंगे, अभी मैं इसका क्या बताऊं, इसके मेरे शब्द नहीं होंगे, वो आंखों में आंसू होंगे आपके पेरेंट्स के, वो बहुत ही कुछ बयां करेंगे। तो दोस्तों आपको मेहनत करनी है, है ना, दिन रात मेहनत करनी है और इसके इसमें पाना है। और यही मौका है, अभी अभी मौका है और कुछ दिखा दिखाने का, ठीक है। और नोटिफिकेशन जैसे है कि मैं आपको बता दूंगा। तो तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए नोटिफिकेशन तुरंत पाने के लिए। नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।